Hello students, welcome to Amazon Academy. तो हम बात करते हैं एक बड़े इंटरेस्टिंग टॉपिक की, ज्योमेट्रिकल आइसोमर टॉपिक की, और इसमें आज हम कुछ टिप्स डिस्कस करेंगे और वो टिप्स होंगी Counting Of Geometrical Isomers की। तो जो ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स हैं वो क्या होते हैं और उनकी काउंटिंग कैसे होती है, इसके बारे में कुछ टिप्स और कुछ ट्रिक्स आप लोगों को बताएंगे। कई बार क्या होता है, एक ही मॉलिक्यूल में कई सारे डबल बॉन्ड्स हो जाते हैं जो ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म शो कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो हमें आइडेंटिफाई करना रहेगा कि जो डबल बॉन्ड है वो जीआई शो कर रहा है या नहीं कर रहा है, और फिर नेक्स्ट टारगेट हमारा रहेगा that will be the counting of geometrical isomers. So सबसे पहले हम बात करें how to count possible number of geometrical isomer for a molecule which contain multiple double bond. तो स्टूडेंट्स, आप लोगों को इस बात का अच्छे से आइडिया है कि कौन सा डबल बॉन्ड है जो जीआई शो कर सकता है। फॉर एग्जाम्पल, मैं एक बड़ा सिंपल सा केस ले रहा हूं। तो हमारे पास कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड है और इससे चार डिफरेंट ग्रुप्स जुड़े हुए हैं। Let's say A, let's say B, let's say C and D. तो ये मॉलिक्यूल कब जीआई शो कर सकता है ये आप जानते हो। If A group is not equal to B and C group is not equal to D, तब ये मॉलिक्यूल क्या कर सकता है, ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म शो कर सकता है। तो ये मॉलिक्यूल में केवल एक ही डबल बॉन्ड है जो जीआई शो कर सकता है, और इसके कई सारे एग्जाम्पल्स भी हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल हमने देखे तो इसकी बात अगर हम करें तो यहां पर देखो एक बीच में डबल बॉन्ड है, जो ग्रुप जुड़ा हुआ है ए और बी ये डिफरेंट है, और जो ग्रुप जुड़े हुए हैं राइट में सी और डी ये भी डिफरेंट है, और ये मॉलिक्यूल जीआई शो कर सकता है। ठीक है, तो हमें वो डबल बॉन्ड सबसे पहले आइडेंटिफाई करने चाहिए जो ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म शो कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करें यहां पर इस मॉलिक्यूल की C H three C H C H double bond C H E T, तो इसको थोड़ा और अच्छे से अगर हम लिखें तो इसको ऐसे लिख सकते हैं C H three C H, okay. तो यहां पर अगर अपन देखें इसको मेंशन कर सकते हैं यहां पर C H double bond C H C H double bond C H और ई टी। थोड़ा ढंग से मैंने इसको लिखा जिससे कि मैं कार्बन के हाइब्रिडेशन स्टेट को और मिथाइल और एच की पोजीशन को मैं अच्छे से समझा पा रहा हूं। यहां पर अगर हम देखें तो लेफ्ट वाला A is not equal to B, ठीक है, यहां से ग्रीन सिग्नल मिल रहा है कि जीआई शो कर सकता है। और अगर हम राइट में देखें तो सी ए है और डी ए पूरा ग्रुप है, तो ये दोनों भी डिफरेंट है। तो हम ये आइडेंटिफाई कर पा रहे हैं कि इस मॉलिक्यूल में ये डबल बॉन्ड जीआई शो या ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म शो कर सकता है। सिमिलरली हम इस बॉन्ड की बात करें तो बेटा आप देख रहे हो C is not equal to D, ये भी अलग है, और ये ए और बी भी क्या है, डिफरेंट है। तो ये डबल बॉन्ड भी जीआई शो कर सकता है। तो यहां पर हमारे पास इस मॉलिक्यूल में दो डबल बॉन्ड्स हैं जो जीआई शो कर सकते हैं। पहले हमने आइडेंटिफाई कर लिया। अब हम क्या करें, इस मॉलिक्यूल को बीच से कट कर दें। ये मारा, ये काट दिया हमने इसको, ठीक है। तो काटने से हम देख रहे हैं कि लेफ्ट साइड और राइट साइड दोनों सेम नहीं है, दे आर डिफरेंट. और लेफ्ट साइड और राइट साइड सेम नहीं है, ऐसे मॉलिक्यूल्स को हम क्या बोलते हैं, अनसिमेट्रिकल मॉलिक्यूल्स। तो ये क्या बोला, क्या कहलाते हैं, अनसिमेट्रिकल। तो अनसिमेट्रिकल मॉलिक्यूल्स के लिए बहुत ही सिंपल तरीका है। हमने आइडेंटिफाई किया दो डबल बॉन्ड है जो जीआई शो कर रहे हैं, तो यहां पर हम उसको ले लेते हैं एन। एन का मतलब नंबर ऑफ डबल बॉन्ड जो जीआई शो कर रहे हैं, ठीक है। So N represents number of double bond showing GI, right. अब हमें total number of geometrical isomers count करने हैं फॉर अनसिमेट्रिकल मॉलिक्यूल। तो ये हमारा मैथ्स का बड़ा सिंपल सा फॉर्मूला है। Total number of geometrical isomers हो जाएंगे 2 की पावर n। तो यहां पर हम कैलकुलेट कर सकते हैं बड़े सिंपल तरीके से, दैट इज 2 की power n। But this is applicable only for unsymmetrical molecules. आप जानते हो there are two positions and each position can be represented in two ways. क्योंकि ये जीआई शो कर रहा है तो ये सिस ट्रांस बना सकते हैं या ईजेड बोल सकते हैं। ये भी जीआई शो कर रहा है तो इसमें भी सिस ट्रांस या ईजेड बोल सकते हैं। तो अगर दो पोजीशंस हैं और हर पोजीशन को दो तरीके से फिल कर सकते हैं तो हम इसको क्या लिखेंगे, टोटल पॉसिबिलिटीज 2 की पावर 2। अगर मान लीजिए एन डबल बॉन्ड होते जो जीआई शो कर सकते हैं तो हम total number of geometrical isomers या टोटल पॉसिबिलिटीज कैसे लिख सकते थे, 2 की पावर एन। तो ये सबसे सिंपल है, लेकिन कब सिंपल है, जब मॉलिक्यूल क्या है, अनसिमेट्रिकल है, ठीक है। अब आप बोलोगे सर अनसिमेट्रिकल के अलावा भी कोई पॉसिबिलिटी आ सकती है, तो माय आंसर इज यस. ऐसा भी हो सकता है कि यहां पर मॉलिक्यूल्स दिए जाए जिनमें आपको काउंटिंग करनी है और वो मॉलिक्यूल्स क्या हो, सिमेट्रिकल हो। जैसे कि ये मॉलिक्यूल दिया हुआ है, so C H three C H double bond C H, C H double bond C H, C H three. इस मॉलिक्यूल को बेटा बीच से कट कर दीजिए आप, और बीच से कट कर रहे हो तो देखोगे कि left side and right side दोनों ही क्या है, आइडेंटिकल है, और इसीलिए हम इस मॉलिक्यूल को क्या बोल रहे हैं, सिमेट्रिकल। नीचे वाले मॉलिक्यूल को आप देखो, इसको आप बीच से कट कर दीजिए, so C H three C H double bond C H, इस साइड से भी देखोगे C H three C H double bond C H, इसको बीच से कट किया तो ये दोनों भी क्या बना रहे हैं, सिमेट्री बना रहे हैं। तो बीच से कट करने पर लेफ्ट साइड और राइट साइड क्या आ रहे हैं, सेम आ रहे हैं, तो ये मॉलिक्यूल भी सिमेट्रिकल है। बट आप देखोगे कि यहां पर जो नंबर ऑफ डबल बॉन्ड्स है, एक तो ये जीआई शो कर रहा है और एक ये शो कर रहा है, मतलब दो है, और दो है मतलब ये एक इवन नंबर है। लेकिन इस मॉलिक्यूल में आप देखोगे कि एक डबल बॉन्ड ये जीआई शो कर रहा है एक ये जीआई शो कर रहा है और एक ये डबल बॉन्ड जीआई शो कर रहा है, और एन की वैल्यू थ्री है, मतलब ये ऑड नंबर है। तो अनसिमेट्रिकल के केस में कोई झंझट नहीं था। अनसिमेट्रिकल के केस में एन निकाल लीजिए, टू है, थ्री है, फोर है, फाइव है, सिक्स है, कुछ भी है, आप डायरेक्ट निकाल लीजिए एन की वैल्यू और टोटल Geometrical आइसोमर टू की पावर है। लेकिन सिमेट्रिकल के केस में हमें यह चेक करना पड़ेगा कि जो एन की वैल्यू है वो इवन नंबर है या ऑड नंबर है, और उसके बेसिस पर हम कैलकुलेशन कर सकते हैं। यही हमारी टिप है, ठीक है, यही हमारी ट्रिक भी है। तो हम कैलकुलेट करते हैं जब सिमेट्रिकल है तो इस फॉर्मूले से, that is to की power n minus one plus two की पावर p, ठीक है, सो टू की पावर p। अब स्टूडेंट बोलेंगे सर n तो समझ में आ रहा है कि n तो नंबर ऑफ डबल बॉन्ड है जो जीआई शो कर रहे हैं, व्हाट इज p? तो p क्या है? P is defined on the basis of the value of n। अगर n इवन नंबर है तो p की वैल्यू हो जाएगी n divided by two minus one, क्योंकि ये इवन नंबर है तो ये n by two एक इंटीग्रल वैल्यू होगी, फ्रैक्शन नहीं होगा, so it will be n by two minus one. लेकिन अगर n, अगर मान लीजिए कि n ऑड नंबर है तब हम p निकालेंगे n माइनस वन पहले निकाल लेंगे, उसको टू से डिवाइड कर देंगे, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जैसे कि इस क्वेश्चन में n की वैल्यू टू आ रही है, मतलब क्या आ रही है, इवन नंबर आ रही है। तो हमारा फॉर्मूला क्या है, टू की पावर हम निकालेंगे इसको total number of geometrical isomers को, टू की पावर टू माइनस वन, ठीक है, जैसे कि मैंने लिखा है यहां पर टू की पावर एन माइनस वन, तो एन की वैल्यू हो गई टू प्लस टू की power two divided by two minus one, जो हमारा पी है इवन नंबर होने की वजह से, that is n by two minus one. तो यहां पर ये वैल्यू आ जाएगी टू प्लस टू की पावर जीरो और ये आ जाएगा थ्री। तो total number of geometrical isomer इस मॉलिक्यूल के लिए कितने हो जाएंगे, थ्री हो जाएंगे, ठीक है। मगर ये तब है जब n की वैल्यू क्या आ रही थी, टू, और ये सिमेट्रिकल था। अब हम बात करते हैं जो मॉलिक्यूल नीचे दिया हुआ है उसके लिए, ठीक है। तो जो हमने टोटल कैलकुलेट किया, ये हमने इसके लिए कैलकुलेट किया, टोटल Geometrical आइसोमर्स थ्री आ रहे हैं। इस मॉलिक्यूल की अगर हम बात करें तो n की वैल्यू आ रही है three, that is odd number. ये मॉलिक्यूल सिमेट्रिकल है, हमने कट करके देख ही लिया, चेक कर लिया। तो total number of geometrical isomers हो जाएंगे टू की power three minus one, that is two की power n minus one, plus two की पावर क्या आ जाएगा, p, and what is p, three minus one divided by two. So this will be two की पावर टू, that is four, और ये हो जाएगा टू की power two by two, that is two की पावर वन। सो टोटल इसमें आ जाएंगे सिक्स, ठीक है। तो ये ध्यान रखने वाली बात है। अगर हम ये ध्यान नहीं रखते कि अनसिमेट्रिकल है तो इसका आंसर हम दे देते टू की पावर टू फोर, और इसका आंसर देते टू की पावर थ्री एट, और दोनों गलत हो जाते।
अब ये वैल्यू थोड़ी सी कम आ रही है, अनसिमेट्रिकल अगर होता तो फोर आती। ऐसा क्यों हो रहा है बेटा कि इसकी वैल्यू कम हो रही है? ये कम आने का रीजन है कि ये सिमेट्रिकल है। मैं आपको थोड़ा सा इसको समझाता हूं कि ये वैल्यू कम क्यों आ रही है। जैसे एक दो डबल बॉन्ड है हमारे पास, लेफ्ट वाला जो डबल बॉन्ड है वो क्या है, ई है, मान लिया ई है, और राइट वाला जो डबल बॉन्ड है लेट से वो ई है, ठीक है, दोनों ई हो गए। अब लेफ्ट वाला मैंने मान लिया ई, राइट वाला जेड, लेफ्ट वाला मैंने मान लिया जेड, राइट वाला जेड, लेफ्ट वाला मैंने मान लिया जेड, राइट वाला ई। लेकिन जो हमने निकाला, कैलकुलेट किया, उससे वैल्यू कितनी आ रही है, थ्री। इसका मतलब ये चार वैल्यू में से कोई एक चीज क्या हो रही है, रिपीट हो रही है। और अगर ये मॉलिक्यूल सिमेट्रिकल है तो आप लेफ्ट से इसको देखोगे तो EZ दिखेगा और राइट से इसको देखोगे तो ये मॉलिक्यूल भी EZ ही दिखेगा। और क्योंकि ये सिमेट्रिकल है तो ये दोनों ही चीजें क्या हो जाएंगी, सेम हो जाएंगी, इनको दो बार काउंट करने की जरूरत नहीं है। इसीलिए हमें ट्रिक लगानी पड़ती है। अनसिमेट्रिकल के केस में कोई झंझट नहीं है, हम डायरेक्ट टू की पावर एन से निकाल लेते हैं, और सिमेट्रिकल के केस में हमें चेक करना पड़ेगा कि डबल बॉन्ड जो जीआई शो कर रहे हैं वो इवन नंबर है या ऑड नंबर है। और इवन नंबर के लिए हम पी ऐसे निकालेंगे n, n by two minus one, और ऑड नंबर के लिए हम पी ऐसे निकालेंगे n minus one by two, और इस फॉर्मूले में हम प्लेस कर देंगे, ठीक है। तो ये थी ट्रिक, और इस ट्रिक के बेसिस पर हम कुछ और क्वेश्चंस भी इसमें सॉल्व कर सकते हैं। जैसे यहां पर अगर हम देखें तो एक डबल बॉन्ड है जो जीआई शो यहां पे कर रहा है, ठीक है। आप देख लो यहां पर जो डबल बॉन्ड है उसमें ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म पॉसिबल है। दूसरी बात, यहां पर आप देखोगे तो एक कॉम्बिनेशन सा दिख रहा है। अब ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात हो गई, यहां पर मुझे दो दो डबल बॉन्ड दिख रहे हैं, बीच में साइक्लिक भी दिख रहा है। तो जब कभी ऐसा आ जाए ऑड नंबर, जैसे मान लो कि यहां पर एक डबल बॉन्ड है, फिर एक डबल बॉन्ड है, फिर एक डबल बॉन्ड है, तो जब ऑड नंबर आ जाए तो आप इसको इफेक्टिवली एक ही डबल बॉन्ड काउंट करें। फॉर एग्जाम्पल मैंने यहां पर लिया ए बी सी और डी, तो ये पूरा कॉम्बिनेशन जीआई शो कर सकता है if A is not equal to B and C is not equal to D. ये पूरा एक कॉम्बिनेशन है और इस पूरे कॉम्बिनेशन को आप एक यूनिट मानेंगे, एक ज्योमेट्रिकल आइसोमर यूनिट मानेंगे, ठीक है। तो जो मैं बोल रहा था ना, n represents total number of double bond showing GI, तो उसमें जब हम काउंटिंग करेंगे तो इस पूरी यूनिट को क्या मानेंगे, एक यूनिट मानेंगे। अगर मान लीजिए कि यहां पर बीच में, बीच में अगर मान लीजिए यहां पर कोई एक साइक्लिक रिंग आ जाती है, इस तरीके से। तो इसको भी आप क्या करें, ये भी एक इंपॉर्टेंट टिप है कि आप इसको कंप्रेस करके एक डबल बॉन्ड बना लीजिए और यहां पर आप देखोगे कि ऑड नंबर में डबल बॉन्ड दोबारा आ जाएंगे। अब ऑड नंबर में आ गए तो ये पूरा कॉम्बिनेशन एक डबल बॉन्ड की तरह ट्रीट होगा। तो अगर ये एक डबल बॉन्ड की तरह ट्रीट होगा तो इस पूरे कॉम्बिनेशन को आप एक डबल बॉन्ड की तरह ट्रीट करिए और इस पूरे कॉम्बिनेशन को, क्योंकि ये तो दिख ही रहा है एक डबल बॉन्ड है, तो यहां पर दो यूनिट्स होंगी जो जीआई शो कर पाएंगी और एन की वैल्यू हम क्या ले लेंगे, टू ले लेंगे। अब आप इसको बीच से कट करोगे तो लेफ्ट साइड और राइट साइड डिफरेंट है, मतलब ये अनसिमेट्रिकल है, और अनसिमेट्रिकल है तो टोटल Geometrical आइसोमर की वैल्यू हो जाएगी टू की पावर टू और ये आ जाएगा फोर। तो ये बेटा हमें ध्यान रखना है कि हमें कॉम्बिनेशन जब बनाने हैं तो कई बार एग्जामिनर सीधे क्वेश्चन दे देता है और कई बार एग्जामिनर डिफरेंट क्वेश्चन दे देता है जिसमें हमें समझना पड़ेगा कि दिस रिप्रेजेंट्स वन कॉम्बिनेशन जिसमें हम डबल बॉन्ड बना रहे हैं, तो दिस इज वन कॉम्बिनेशन, इसलिए एन की वैल्यू क्या हुई, टू हुई। कुछ बच्चे गलती कर देते हैं, एक डबल बॉन्ड ये हो गया सर, एक ये हो गया, एक ये हो गया, तो एन की वैल्यू फोर हो जाएगी, तो वो गलत है। जब यहां से आप एक ही सिस ट्रांस बना सकते हो या एक ही ईजेड बना सकते हो तो इसको एक कॉम्बिनेशन की तरह आप कंसीडर करें। एक और बार इसी तरीके का क्वेश्चन हम देखते हैं। यहां पर आप देखोगे एक डबल बॉन्ड फिर एक डबल बॉन्ड, बीच में साइक्लिक, तो इसको भी आप क्या कंसीडर करेंगे, एक यूनिट। और एक यूनिट यहां पर आप देखोगे ध्यान से तो आप सबने सोचा कि सर ये तो डबल बॉन्ड है ही, और डबल बॉन्ड है तो क्या होगा, ये जीआई शो करेगा। ऐसा नहीं है, सारे डबल बॉन्ड जीआई शो नहीं करते हैं। यहां पर आप देखोगे तो ये दोनों सेम है, और ये सेम होने के कारण ये डबल बॉन्ड जीआई शो नहीं करेगा, और नहीं करेगा तो आप इसको काउंट भी नहीं करेंगे। ठीक है, तो यहां एन की वैल्यू हो जाएगी वन, वो भी इस कॉम्बिनेशन से, और टोटल Geometrical आइसोमर्स हो जाएंगे टू की power one. Okay, so this is important, और ये काफी important examination point of view से है। आप इसको समझें, आप डबल बॉन्ड्स को काउंट करें। अगर मान लीजिए डबल बॉन्ड्स एक साथ आ रहे हैं, क्यूमुलेटिव हैं, एक के बाद एक आ रहे हैं, तो जब ऑड नंबर आ रहे हैं तब आप उसको वन यूनिट काउंट करें और इसके बेसिस पर क्वेश्चंस को सॉल्व करें। Happy learning.
For detailed videos, daily practice problems and live chat, visit academy.amazon.in or download the app.